नमस्कार, जय हिंद। Itihas vimarsh में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है, अभिनंदन है। आज हम इस वीडियो के माध्यम से राष्ट्रीय सेवा योजना यानी नेशनल सर्विस स्कीम के बारे में जानेंगे कि ये इस योजना के अंतर्गत जो विभिन्न प्रकार के शिविर लगते हैं, उन शिविरों की क्या स्थिति है, कैसे उनमें चयन होता है, कौन-कौन से शिविर हैं, जो प्रमुख शिविर हैं उनके बारे में आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। मुझसे पिछले कई दिनों से कुछ बच्चों ने कहा, पहले के NSS के कुछ वीडियोस देख के, कि हमें शिविर के बारे में आप जानकारी दें, कौन-कौन से कैंप्स लगते हैं NSS में और उनमें सहभागी होने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए या कैसे हम उसमें सहभागी हो सकते हैं। तो आज इसी संदर्भ में मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको राष्ट्रीय सेवा योजना के विभिन्न शिविरों के बारे में चर्चा करूँगा। आपसे यही निवेदन है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अलग-अलग स्टेप पे कैसे-कैसे आप शिविरों में भाग ले सकते हैं और शिविरों के माध्यम से आप किस तरह से अपने जो व्यक्तित्व का निर्माण है, व्यक्तित्व का विकास है, उसे कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं और राष्ट्रीय सेवा योजना के शिविरों के संदर्भ में जानकारी प्राप्त करते हैं। सबसे पहले तो आवश्यकता यह है, जो बच्चे स्कूल या कॉलेज में प्रवेश ले चुके हैं, स्कूल में इलेवेंथ और ट्वेल्थ में और कॉलेज में फर्स्ट ईयर से, चाहे वो बीए, बीकॉम, बीएससी किसी भी क्लास में आपने एडमिशन लिया है, फर्स्ट ईयर से ही आप NSS में प्रवेश की पात्रता रखते हैं। और स्कूल एजुकेशन के बच्चे जो हैं वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ में ही रखते हैं, क्योंकि वहाँ ए सर्टिफिकेट के लिए आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ में दो वर्ष काम करना NSS में आवश्यकता होता है, आवश्यकता होती है उसकी। और हम यहाँ कॉलेज लेवल के बच्चों के लिए बात करें तो वो फर्स्ट ईयर में आके अपना प्रवेश राष्ट्रीय सेवा योजना में ले सकते हैं, उसका पंजीयन करा सकते हैं। और ये पंजीयन पूरी तरीके से निःशुल्क होता है, इसमें अलग से आपको कोई चार्ज नहीं देना होता। तो आप सबसे पहले जिस भी कॉलेज में आप पढ़ रहे हैं उस कॉलेज में राष्ट्रीय सेवा योजना की जो यूनिट संचालित है उस यूनिट के कार्यक्रम अधिकारी या सीनियर वॉलेंटियर से मिलके आप एक प्रवेश फॉर्म जो है, जो पंजीयन फॉर्म है, वो आप भरें। उसकी सारी डिटेल आपको भरनी पड़ेगी, नाम क्या है, पिताजी का नाम क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, कहाँ रहते हैं, कौन-कौन सी रुचियाँ आपकी हैं, इस तरह की कई सारी ईमेल आईडी वगैरह क्या है, आपके आधार कार्ड नंबर क्या है, ये सारी जानकारी उसमें होती है। जब आपका पंजीयन हो जाता है, पंजीयन के बाद विभिन्न प्रकार की गतिविधियाँ महाविद्यालय में और स्कूलों में संचालित होती हैं। इन गतिविधियों में आपको नियमित रूप से एक्टिविटीज में भाग लेना है। इन सारी एक्टिविटीज जो भी होती हैं NSS से रिलेटेड, उनमें आपको सहभागी होना है, उनमें भाग लेना है।
जब आप इसके सदस्य बन जाते हैं NSS के तो एक आपको राष्ट्रीय सेवा योजना का बैच मिलता है, जिस तरह का ये मैंने पहना हुआ है, इस तरह का बैच राष्ट्रीय सेवा योजना का बैच मिलता है। और दूसरा आपको एक डायरी मिलती है राष्ट्रीय सेवा योजना की, ये इस प्रकार की डायरी, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये डायरी जो है, ये प्रत्येक बच्चे को डायरी मिलती है और बैच मिलता है। डायरी में आपको दैनिक गतिविधियाँ जो भी आप कर रहे हैं, जो भी कार्यक्रम कर रहे हैं, उनके संदर्भ में लिखना होता है। इसमें पीछे पेज दिए गए हैं, तो इन पेजेस में आपको दैनिक गतिविधियाँ जो भी आपने दिवा शिविर लगाए हैं या कोई और विशेष अवसर पर कोई आपके यहाँ व्याख्यान हुआ है, कोई ओरिएंटेशन प्रोग्राम आपका है जिसमें आपने सहभागिता की है, तो आप उनमें अपने जो कार्यक्रम हुआ है, कितने घंटे आपने उसमें पार्टिसिपेट किया है, वो सारे घंटे भी लिख के और अपने कार्यक्रम अधिकारी से सिग्नेचर कराएँगे। पहले आप सिग्नेचर करेंगे, फिर कार्यक्रम अधिकारी जी उसमें सिग्नेचर करेंगे। तो ऐसे अपनी जानकारी इन डायरी में आपको लिखना है। जब विशेष शिविर लगते हैं सात दिन के संस्था स्तर पर, उनमें भी इन डायरियों में आपको रिपोर्ट करनी होती है प्रतिदिन की। तो इन विशेष शिविरों के लिए भी आपको ये डायरी आवश्यक है, बैज आवश्यक है। विशेष शिविर के लिए आपको सात दिन के लिए महाविद्यालय से दूर या विद्यालय से दूर लगभग पंद्रह किलोमीटर के दायरे में आपके जो भी आपके शिक्षण संस्थान है उससे लगभग पंद्रह किलोमीटर और बीस किलोमीटर की दूरी पर ये कैंप लगते हैं। किसी ग्रामीण इलाके में लगते हैं, सुरक्षित स्थान पर लगते हैं। आपके कार्यक्रम अधिकारी इसमें जाते हैं। साथ में महाविद्यालय या स्कूल का एक कोई चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भी रहता है आपके सहयोग के लिए। तो ऐसे ये शिविर रहता है। अगर आपके यहाँ एक यूनिट है, अर्थात सौ बच्चे हैं, तो इनमें केवल पचास बच्चों को इस शिविर में भाग लेने की पात्रता होगी। तो जो कार्यक्रम अधिकारी हैं वो चयन कैसे करते हैं? चयन इसी आधार पर करते हैं जो पहले आप दैनिक गतिविधियों में उनके साथ काम करते रहे हैं। तो कौन बच्चा कितना आ, काम करने वाला है, कौन कितना यानी आचरण वाला है, लड़ाई झगड़े नहीं करता है, क्योंकि इन शिविरों में कोई भी आताताई बच्चा अगर चला जाएगा तो शिविर के लिए वो काफी नुकसानदायक रहेगा। तो वे ऐसे बच्चे लेते हैं जो संस्कारी बच्चे हैं, अच्छे बच्चे हैं, शांत रहते हैं और कहना मानते हैं और स्वयं आत्म अनुशासित भी हैं। तो ऐसे बच्चों का चयन करते हैं। एक यूनिट वाली संस्था से पचास बच्चों का शिविर लगता है। जो दस और लोग इस शिविर में भाग ले सकते हैं, वो जिस स्थान पे आप भाग शिविर लगा रहे हैं उस स्थान के चाहे वो पंच सरपंच हो, कोई प्रबुद्ध जन हो, चार पाँच लोग वो हो सकते हैं। तो ऐसे वो या सहयोगी कोई युवा उस लोकल स्तर के जो युवा हैं वो भी उस शिविर में सहभागी हो सकते हैं। तो ऐसे आप संस्था स्तर में शिविर में भाग ले सकते हैं। मैं इस शिविर की दिनचर्या इस चार्ट के माध्यम से आपको बता रहा हूँ। अभी चूँकि कुछ संस्थानों ने शिविर लगाए हैं, लगभग जनवरी के बाद अधिकांश संस्थानों में शिविर लगेंगे। इन शिविरों की जो दिनचर्या है, जो संस्था स्तर के शिविर हैं, इन शिविरों की दिनचर्या कुछ इस प्रकार है। इस चार्ट में आप देखिए, मैं आपको बताता हूँ।
इनमें आपको शिविरों में पहले छह बजे, प्रातः छह बजे आपका जागरण होता है। छह से छह पैंतालीस बजे तक नित्य क्रियाक्रम, शौच इत्यादि आपको निवृत्त होना पड़ता है। छह पैंतालीस से सात पंद्रह तक प्रार्थना और व्यायाम का समय होता है। सात पंद्रह से सात पैंतालीस तक नाश्ते का समय होता है, चाय नाश्ता। सात पैंतालीस से ग्यारह तीस, साढ़े ग्यारह बजे तक ये परियोजना कार्य का समय होता है। और ग्यारह तीस से बारह तीस तक स्नान इत्यादि करके हमें साफ सुथरा होना पड़ता है। डेढ़ बजे से लेके बारह तीस से डेढ़ बजे तक ये भोजन का समय है, दोपहर के भोजन का। आप स्नान करने के बाद आएँगे, उसके बाद आप भोजन करेंगे, तो ये भोजन का समय है। और एक तीस से दो तीस तक ये विश्राम का समय है। इस विश्राम के समय में आप अपनी तैयारी कर सकते हैं, जो शिविर में और मैं अभी चर्चा करूँगा आपको, चाहे वो आप वाद विवाद प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं, भाषण प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं, या शाम को सांस्कृतिक कार्यक्रम के कोई किसी कार्यक्रम की आप रिहर्सल कर रहे हैं, तो वो इन इस विश्राम के समय में आप कर सकते हैं। तो आपका ये विश्राम का समय है। दो तीस से चार पंद्रह तक ये बौद्धिक सत्र रहता है। ये प्रत्येक शिविर का सबसे महत्वपूर्ण सत्र होता है। इसमें जो बाहर के कोई व्यक्ति होते हैं, उनको जो विशेष अपने अपने क्षेत्र के प्रमुख होते हैं, उनको बुलाया जाता है। वे चर्चा करते हैं आपसे, आप उनसे उनके बारे में जानकारी ले सकते हैं। साथ ही साथ यदि कोई व्यक्ति नहीं आता है तो आप अपनी, जैसे मैंने अभी आपको बताया, तात्कालिक भाषण प्रतियोगिता है, वाद विवाद प्रतियोगिता है, या कोई नाटक या लोकगीत की प्रतियोगिता है, या अन्य अन्य चित्रकला प्रतियोगिता, कुछ भी आप कर सकते हैं। और उनको आप स्वयं सारे बच्चे मिलके इसमें आप प्रदर्शन करते हैं, तो आपकी क्या है, आपके अंदर नेतृत्व प्रशिक्षण की जो व्यवस्था है वो डेवलप होती है, आप नेतृत्व करने के लिए तैयार होते हैं। तो ये आपको इसमें लाभ मिलता है। ये बौद्धिक सत्र बहुत महत्वपूर्ण है, इसे जरूर ज्वाइन करना चाहिए और पूरे मन से इसे ज्वाइन करना चाहिए। बौद्धिक सत्र के बाद हम देखें, बौद्धिक सत्र के बाद चाय की व्यवस्था रहती है चार पंद्रह से चार तीस बजे तक, साढ़े चार बजे तक। साढ़े चार से छह बजे तक का जो समय है वो ग्रामीण खेलकूद का समय है। कितने भाई कितने, राम रावण, अप्पू भैया जय बजरंग, लोकल गेम। इसमें क्रिकेट नहीं होगा, वॉलीबॉल नहीं होगा, फुटबॉल नहीं होगा, यानी हम ऐसे खेल NSS में खेलते हैं जो जिसके लिए किसी भी साधन की आवश्यकता नहीं। पोसंपा भाई पोसंपा, नदी मगर, वो जो खेल खेलते हैं बच्चे, तो इस तरीके से वो इन गेम्स को हम खेलते हैं। सभी लोग मिलकर सामूहिक रूप से इन गेम्स को खेलते हैं। तो ये गेम का समय रहता है। साथ ही साथ ग्राम भ्रमण वाला जो कार्यक्रम रहता है, कुछ टोलियाँ जो बच्चों की होती हैं, कुछ तो खेल खेलते हैं, कुछ ग्राम भ्रमण में जाते हैं, तो वो वहाँ लोगों से सर्वे करते हैं, उनको जानकारी देते। जैसे अभी इस समय वैक्सीनेशन की प्रोग्राम है, तो इस वैक्सीनेशन प्रोग्राम के बारे में हम चर्चा कर सकते हैं, या एनीमिया के संदर्भ में हम जानकारी दे सकते हैं कि हमारे शरीर में क्या क्या कमी से एनीमिया होता है, हम उससे कैसे दूर हो सकते हैं।
या एजुकेशन इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन के लिए हम काम कर सकते हैं, जो भी शासकीय योजनाएँ हैं वो लोगों तक कैसे पहुंचे, अल्प बचत से संबंधित हम बात लोगों को बता सकते हैं, सामुदायिक कार्य करने की एक चर्चा हम लोगों से कर सकते हैं, गाँव में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की स्थिति क्या है हम उसके बारे में भी चर्चा कर सकते हैं, लोगों को जागरूक कर सकते हैं, मतदान के लिए लोगों को प्रेरित कर सकते हैं कि जब भी अब मतदान का अवसर आए तो अपने मताधिकार का वो प्रयोग अवश्य करें। तो ऐसे ग्राम भ्रमण का कार्यक्रम भी रहता है। कार्यक्रम अधिकारी आपके साथ जाते हैं, साथ में कुछ टोलियों में बच्चे भी जाते हैं जो सभी से चर्चा करते हैं। और ये कम्युनिटी इंगेजमेंट वाला प्रोग्राम जो है वो हमें कहीं ना कहीं मजबूती प्रदान करता है, हमारे अंदर आत्मविश्वास पैदा करता है और आत्मविश्वास से ही जो समाज है वो हम पर विश्वास करेगा, क्योंकि हमें ये करने की आदत, कोई भी विभिन्न प्रकार की जो कठिनाइयाँ आने वाले समय में हमारे सामने आएँगी, वे सारी कठिनाइयों का समाधान हम इसी आत्मविश्वास से कर सकते हैं। इसीलिए पर्सनालिटी डेवलपमेंट वाली कार्यक्रम हम NSS के माध्यम से चर्चा करते हैं कि NSS में पर्सनालिटी डेवलपमेंट होती है। तो ग्रामीण खेलकूद, ग्रामीण भ्रमण का कार्यक्रम रहता है और या ग्रामीण खेलकूद का कार्यक्रम शिविर स्थल पर ही होता है। इसके अलावा हम देखते हैं हम शिविर में और क्या करते हैं। तो खेलकूद के बाद छह बजे से छह तीस बजे तक का जो समय है वो अवकाश का समय रहता है। अवकाश माने आप अगर कहीं फ्रेश व्रेश होना है या और कुछ है, अपने सामान को सजा के रखना है, कपड़े सूख गए उनको घड़ी करके रखना है, अपने सोने वाले स्थान को साफ करना है, तो इस तरीके से ये आधा घंटे का जो समय है वो विश्राम का समय है, अवकाश का समय है। आप कुछ भी इसमें कार्यक्रम कर सकते हैं, लेकिन शिविर स्थल से बाहर नहीं जा सकते। शिविर स्थल पर आप एक बार गए हैं तो बिना कार्यक्रम अधिकारी की परमिशन से आप बाहर नहीं निकलेंगे, या आपका जो दल नायक है उस दल नायक को आपके बारे में जानकारी पूरी होनी चाहिए कि आप फ्रेश होने गए। अगर कार्यक्रम अधिकारी पूछते हैं तो बताएँगे हाँ ये बच्चा फ्रेश होने गया है। तो आप बिना परमिशन के शिविर स्थल को नहीं छोड़ेंगे, कैंप का जो स्थान है उसको छोड़ेंगे नहीं। तो अवकाश का समय रहेगा। इस अवकाश के बाद समितियों की बैठक होती है छह तीस से सात बजे तक और दिन भर के कार्यक्रमों का आंकलन किया जाता है। इसमें कार्यक्रम अधिकारी रहते हैं और जो दल नायक होते हैं, आपके दल बनते हैं, अगर पचास बच्चे हैं तो पांच पांच के दस दल भी बनाए जा सकते हैं और दस दस के पांच दल भी बनाए जा सकते हैं। तो जितने भी दलनायक होते हैं, इन दलनायकों के साथ बैठक होती है। दिन भर में उन्हें क्या समस्या आई, क्या उनके सुझाव हैं, क्या और करना चाहिए। जैसे शिविर में भोजन बन रहा है तो भोजन में नमक ज्यादा है, मिर्ची कम है, क्या है, तो वो भी उनमें चर्चा करते हैं। किसी बच्चे का स्वास्थ्य खराब है, कुछ प्रॉब्लम है उसे, तो उसके बारे में भी चर्चा करते हैं दलनायक जो है वो कार्यक्रम अधिकारी के साथ, और फिर उसका एक समाधान निकलता है। और इसी के साथ, इस बैठक के साथ हम जो शाम की जो प्रार्थना है, वो प्रार्थना भी करते हैं। समूह में सभी लोग मिलके सर्वधर्म प्रार्थना भी करते हैं। तो प्रार्थना करने के बाद हम इस दिन भर की प्रक्रिया को विश्राम देते हैं और शाम को फिर हम भोजन करते हैं आठ बजे। तो फिर शाम को इस सारे कार्यक्रम के बाद सात बजे से आठ बजे के बीच का जो समय है, वो भोजन इत्यादि का समय है। और आठ बजे से लेकर दस बजे तक हम सांस्कृतिक कार्यक्रम करते हैं, जो विभिन्न प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रम हैं। उसमें हर बच्चे को उसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, चाहे वो चुटकुला सुनाए, चाहे वो गीत सुनाए, चाहे वो नाटक करे, जो भी उसकी रुचि का विषय है, उस रुचि के विषय को वो प्रदर्शित करता है, सभी को अवसर मिलता है। इससे क्या है, बच्चे के अंदर की जो झिझक है, वो झिझक दूर होती है और उसे सबके साथ मिलके काम करने का एक आनंद आता है और बड़े अच्छे अच्छे कार्यक्रम करते हैं लोग। आप जब शिविर में जाएँगे तो आप देखेंगे कि आपको पहले दो दिन तो जरा अटपटा लगेगा क्योंकि ऐसा कुछ किया नहीं है, लेकिन जैसे ही दो दिन बीतते हैं फिर उसके बाद आप उसमें रुचि लेने लगते हैं और जब शिविर का समापन होता है तो बच्चे कहते हैं, सर दो तीन दिन शिविर और बढ़ा दो, अच्छा लग रहा है। तो दस बजे तक ये सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं। पहले दो तीन दिन आपको इसमें भी सांस्कृतिक कार्यक्रम में भी ये लगेगा हमें क्या कहना है, अब क्या कहें, अब तो हम पे कोई व्यवस्था नहीं है। लेकिन बाद में कहते हैं बच्चे के सर सांस्कृतिक समय इसको बढ़ा दीजिए, सर दस बजे की जगह इसको ग्यारह बजे कर दें। लेकिन ऐसा नहीं है, शिविर एक अनुशासन से चलता है और उसकी पूरी परिकल्पना पूरे अनुशासन से। हम शिविर स्थल पे इसकी पूरा चार्ट भी लगाते हैं, जब शिविर लगाते हैं तो एक चार्ट भी लगाते हैं। और शाम को दस बजे का जो समय है वो दस बजे का समय हमारा विश्राम का समय है, तो हम जाके विश्राम करते हैं। आप अपने शिविर को और अच्छा बनाने के लिए एक शिविर दिनचर्या के संदर्भ में ये तो चार्ट लग जाएगा कि सुबह उठना बैठना क्या काम करना वो सारी है। दूसरा, एक शिविर समाचार पत्र भी निकाल सकते हैं बच्चे। एक ड्राइंग शीट लेके उसमें जैसे समाचार पत्र आते हैं उसमें हेडिंग शिविर समाचार पत्र लिखिए और कौन वक्ता आया, कब उद्घाटन हुआ, किसने उद्घाटन किया, ये सारी चर्चा, या किसी बच्चे की बहुत अच्छी कविता या कहानी है, छोटी लघु कथा, तो वो हम उसमें स्केच पेन से लिख सकते हैं और एक समाचार पत्र जैसा उसका आकार दे सकते हैं एक पूरी ड्राइंग शीट पे, तो वो अच्छा लगता है। और हम उसे प्रतिदिन जो शिविर कार्यालय है उस कार्यालय पे हम उसको टांग सकते हैं, जिससे सभी बच्चे भी पढ़ें, जो आने वाले अतिथि हैं वो भी उसको पढ़ें और जानें। इसमें क्या है, जिन बच्चों के अंदर पत्रकारिता के गुण होते हैं इसमें से पत्रकार निकलते हैं। कई ऐसे NSS के बच्चे हैं जो आज राष्ट्रीय लेवल पर बड़े बड़े पत्रकार हैं। तो आप इसके और दीपक चौरसिया जी का तो नाम आपने सुना ही होगा, एक अपने न्यूज चैनल चलाते हैं, वो भी NSS के वॉलंटियर रहे। संजय तोमर, लोकेंद्र पाराशर, ऐसे कई लोग हैं जो बहुत बड़े पत्रकार आज हैं। तो आप ये, ये इसी रुचि से निकल के आगे आए। शिविर समाचार पत्र इन्होंने लिखे हैं, आगे बढ़े हैं, कैसे लिखे और बाद में ये इनकी हॉबी बनी और ये इसे आगे ले गए। तो शिविर समाचार पत्र लिख सकते हैं। साथ ही साथ जो, जो कार्यालय है उस कार्यालय में जो खोया पाया विभाग रहता है, किसी बच्चे के अब तो मोबाइल वगैरह चल गए हैं, चार्जर है, टॉर्च है या कोई और सामान है, गिलास कटोरी वो भूल गया है, तो जहाँ आपको मिले उसको समेट के कार्यालय पे जमा करें और उसकी सूचना भी उसमें लिखें कि भैया आज दो कटोरी या चार्जर मिले हैं, वो कार्यालय से प्राप्त किए जा सकते हैं पहचान बता, बना के। तो इस तरीके से हम इसका उपयोग कर सकते हैं। साथ ही एक और विशेष ध्यान बात ये रखनी है आपको, जब भी आप शिविर में जाते हैं तो आपके कार्यक्रम अधिकारी आपसे एक प्रोफार्मा साइन करवाते हैं आपके अभिभावकों से। ये उनकी अनुमति के बिना आप शिविर में नहीं जा सकते और आपके परिजन जो हैं वो आपको अनुमति देते हैं सात दिन के शिविर में कार्यक्रम अधिकारी के मार्गदर्शन में जाने की। जब तक ये नहीं होगा, ये आपको नहीं मिलेगा। शिविर में जाने के लिए आपको अपने बर्तन, जो खाने के बर्तन है, थाली है, कटोरी है, गिलास है, चाय वगैरह पीने के लिए तो ये आपको लाना चाहिए। साथ ही साथ आपको लेटने के लिए, सोने के लिए आपको अपना बिस्तर बंद भी लेके जाना होगा। और सीमित संख्या में कपड़े भी, आजकल सर्दी का समय है, अगर सर्दी में शिविर लग रहा है, आपका शिविर लगता है तो आपको सर्दी के कपड़े लेके जाना चाहिए, गर्मी में है तो गर्मी के कपड़े। बहुत ज़्यादा पैसा, बहुत ज़्यादा आभूषण ये आपको नहीं लेके जाना चाहिए। तो इस प्रकार से आप शिविर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जा सकते हैं। शिविर में जब आप सात दिन के काम करते हैं, इसमें परियोजना कार्य में या और अन्य कार्यक्रम में जब आप बहुत हाइट होते हैं, आपकी पहचान बढ़ती जाती है तो उस हिसाब से जो कार्यक्रम अधिकारी है, आपको बड़े शिविरों के लिए आगे नाम आपका प्रस्तावित करते हैं। जो लोकल शिविर है, उसके बाद जिला स्तरीय शिविर लगता है। और जिला स्तरीय शिविर में प्रत्येक यूनिट से एक युवा या, यानी एक युवक और एक युवती जो यूनिट है आपके यहाँ तो एक लड़का एक लड़की, ये प्रत्येक यूनिट से एक यूनिट से दो बच्चे, अगर तीन यूनिट हैं तो छह बच्चे आपके यहाँ से जाएँगे, दो यूनिट हैं तो चार बच्चे जाएँगे और एक यूनिट है तो दो बच्चे जाएँगे। तो ऐसे जिला लेवल पर जाते हैं। इसी प्रकार विश्वविद्यालय स्तरीय जो शिविर होते हैं, उन शिविरों में भी आपके यूनिट से बच्चों का चयन इसी प्रकार से किया जाता है। वो कार्यक्रम अधिकारी उन श्रेष्ठ बच्चों को वहाँ भेजते हैं जिनके माध्यम से आपको अच्छा काम करते हैं, जो बच्चे अच्छा काम करते हैं चाहे वो बौद्धिक संदर्भ में हो, चाहे वो जो आपने प्रोजेक्ट लिया है या परियोजना कार्य किया है उसके संदर्भ में हो, या आप सांस्कृतिक रुचि दिखाते हैं उसके संदर्भ में हो, तो इस प्रकार से आपको आगे ये समय मिलता है। ये चार्ट आप देखें शिविर में कैसे हम आगे बढ़ते हैं, क्या काम करते हैं, वो दिनचर्या के बारे में मैं आपको इस चार्ट में बताऊँगा किस तरह से शिविर में हम आगे बढ़ते हैं और काम करते हैं। तो इस इस, इस चार्ट के माध्यम से हम देखें कि शिविर जो जैसे जिला स्तरीय हो गया, उसके बाद हमारा विश्वविद्यालय स्तरीय हो गया और उसके बाद लगता है स्टेट लेवल कैंप। तो जो स्टेट लेवल कैंप है, उस कैंप में आपकी जो सहभागिता होती है, उसमें एक विश्वविद्यालय से, स्टेट लेवल कैंप में एक विश्वविद्यालय से पंद्रह लड़के और पंद्रह लड़की, यानी पंद्रह बॉयज़ और पंद्रह गर्ल्स, ये इनकी व्यवस्था इसमें रहती है। स्टेट कैंप फ़िलहाल मध्य प्रदेश में ही लगाए जाते हैं। तो इस, इस स्टेट कैंप में आपको संपूर्ण जानकारी दी जाती है NSS के संबंध में। ये पूरे प्रदेश में कहीं किसी एक स्थान पर लगाया जाता है। प्रत्येक विश्वविद्यालय से 30 बच्चे इसमें भाग लेते हैं।
इसमें प्रत्येक यूनिट से बच्चा जाए ये संभव नहीं है। तो जब यूनिट के बच्चों का चयन होता है तो वो उनकी सर्वश्रेष्ठ योग्यता के आधार पर होता है कि उन्होंने क्या काम किया है जो औरों से हटकर है, क्योंकि NSS में बहुत सारे बच्चे हैं और बहुत सारी यूनिट संचालित हैं। अगर हम देखें पूरे भारत में तो 40 लाख बच्चे हैं। सभी को इन शिविरों का ना तो मौका मिलता है और ना सभी बच्चे इसमें आने के लिए उत्साहित भी रहते हैं। जो उत्साहित बच्चे हैं, जो अच्छा काम करते हैं, जो आगे बढ़कर दायित्व बोध संभालते हैं, उन बच्चों को इस, इन शिविरों में पहली प्राथमिकता मिलती है। तो ऐसे पंद्रह पंद्रह बच्चे करके एक स्थान पे स्टेट कैंप लगता है, वहाँ ये बच्चे अपने हुनर का प्रदर्शन करते हैं, क्योंकि स्टेट लेवल पर बड़े बड़े जो राज्य स्तरीय अधिकारी होते हैं उनकी नजरों में सीधे सीधे आप आते हैं। तो आगे आने वाले बड़े शिविरों के लिए आपका चयन इन्हीं स्टेट कैंप्स के माध्यम से ही होता है और इन्हीं में आपकी जो उपलब्धियाँ हैं वे उपलब्धियाँ अधिकारियों की नजरों में आती हैं और वो आपको आगे पुश कर देते हैं। तो स्टेट कैंप है, इनमें आपको दिनचर्या लगभग शिविर की यही है, कुछ कार्यक्रम बढ़ जाते हैं। हमें चाहे हमारा महाविद्यालय का शिविर हो, विश्वविद्यालय स्तर का शिविर हो या राज्य स्तर का शिविर हो, एक प्रोजेक्ट हम उसमें लेते हैं। जो हमारे अधिकारी हैं एक प्रोजेक्ट लेते हैं कि हमें इस तालाब का गहरीकरण करना है या वृक्षारोपण का कार्यक्रम चलाना है या जो भी उनने प्रोजेक्ट लिया है, उस प्रोजेक्ट में हम सभी को मिलकर काम करना होता है और वो हमारी एक, एक निधि हो जाती है, एक हमारी संपत्ति हो जाती है। कहीं बताने के लिए जब आप स्टेट अवार्ड के लिए फाइल सबमिट करेंगे तो वहाँ भी आप लिखेंगे कि हमने इस तालाब के गहरीकरण में काम किया और आपके जो कार्यक्रम अधिकारी हैं या जिला संगठक है वो उसका प्रमाणीकरण देंगे, हाँ ये बच्चा इस शिविर में था और ये शिविर के जो सर्टिफिकेट आपको मिलते हैं ये प्रमाण पत्र आपको इसमें लगाने पड़ेंगे। ए बी सी सर्टिफिकेट जो भी हैं, शिविर में आपने भाग लिया तो आप उस शिविर का प्रमाण पत्र जब सात दिन का लगाएँगे तभी आपको ए बी सी सर्टिफिकेट मिलेंगे और तभी आपको आगे स्टेट अवार्ड वगैरह भी मिलता है। तो ऐसे आप हम इसमें काम करते हैं स्टेट लेवल पर। और स्टेट लेवल का जो प्रमाण पत्र है वो आपका सबसे महत्वपूर्ण प्रमाण पत्र है। इन सारे शिविरों में सबसे महत्वपूर्ण प्रमाण पत्र है। पिछले वीडियो में मैंने ए बी सी सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी दी है, यदि आपने नहीं देखा है तो आप इस चैनल पर Itihas vimarsh में प्रमाण पत्रों की व्यवस्था NSS में क्या है उसको देख सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से। यहाँ मैं केवल शिविर की चर्चा कर रहा हूँ। तो स्टेट लेवल कैंप अगर आपने किया है तो ये जो सारे प्रमाण पत्र की मैंने इसमें चर्चा की है, इन प्रमाण पत्रों के आप हकदार हो जाते हैं। स्टेट लेवल कैंप में वे ही बच्चे पार्टिसिपेट कर पाते हैं जिनके पास ए, बी और सी प्रमाण पत्र होते हैं। उन्हीं बच्चों को ये मौका मिलता है, कम से कम बी प्रमाण पत्र तो होना ही चाहिए। तो ऐसे तभी आप एक, एक योग्यता हो गई आपकी कि आपके पास बी प्रमाण पत्र तो कम से कम है, तभी आप स्टेट लेवल कैंप के लिए चयनित होते हैं। बिना बी प्रमाण पत्र के कोई भी बच्चा स्टेट कैंप या नेशनल कैंप में नहीं जाता। तो ये स्टेट कैंप का बात हो गई। इसके बाद हम बात करें तो नेशनल लेवल कैंप में नेशनल इंटीग्रेशन कैंप जो होते हैं राष्ट्रीय शिविर, राष्ट्रीय एकता शिविर तो इनमें पूरे देश से बच्चे आते हैं, इनका चयन और कम होता है। ये पूरे प्रांत से हो सकता है बीस बच्चे जाएँ, हो सकता है दस बच्चे जाएँ, ये उनकी संख्या निर्धारित होकर आती है कि ये बच्चे इतने आपको अपने प्रांत से पहुंचाना है। तो स्टेट लेवल पे होता है और कुछ कुछ विश्वविद्यालयों को, क्योंकि कई सारे नेशनल कैंप होते हैं तो उनको अवसर अलग अलग मिलते हैं। सारी यूनिवर्सिटी हर एक नेशनल कैंप में नहीं जाती हैं कुछ कुछ नेशनल कैंप में एक एक यूनिवर्सिटी के बच्चे जाते हैं। तो इस प्रकार उनका चयन भी यही, आधार यही है कि एबीसी सर्टिफिकेट हो, स्टेट कैंप किया हो उन्होंने, और उनका जो व्यवहार है वो आचरण और व्यवहार उनका उत्तम होना चाहिए। तो वो बच्चा आगे जाता है। इसके अलावा प्री आरडी शिविर है, इसके बारे में मैंने पहले वीडियो में डाला है, प्री आरडी कैंप में चयन कैसे होता है, क्या होता है, वो आप उसे चाहें तो देख सकते हैं इसी Itihas vimarsh पर। तो प्री आरडी में जो चयनित होते बच्चे हैं वो आरडी शिविर में जाते हैं। गणतंत्र दिवस परेड में, रिपब्लिक डे परेड शिविर जो होता है कैंप, उसमें एक महीने का कैंप होता है, ये सबसे बड़ा कैंप होता है जो नई दिल्ली में आयोजित होता है। और जो प्री आरडी कैंप है वो दस दिन का कैंप होता है, उसमें पूरी तैयारी और वो सारी चीजें, वो पुराने वीडियो मैंने जो दी है इसमें जानकारी, वो आप चाहें तो इसमें देख सकते हैं। तो ये आरडी शिविर इत्यादि में आप जाने के लिए तैयारी कर सकते हैं। पूरे भारत से अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो तीन बच्चे और तीन बच्चियाँ इस बार आरडी परेड में गए हैं। पूरे भारत से 200 बच्चे जाते हैं। इस बार उनकी संख्या घटा दी गई है और एक सौ छप्पन बच्चे रिपब्लिक डे परेड में जो राष्ट्रपति जी के सामने जो राजपथ है, राजपथ पर सलामी देंगे राष्ट्रपति जी को। तो ये बड़ा गौरव का विषय है गणतंत्र दिवस परेड में चयन की बात का। यह अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि वाला विषय है। तो मैं तो चाहूँगा आप सभी लोग इसके लिए प्रयास करें और इसके लिए कोई अलग से आ, कोई शुल्क भी नहीं लगता है, आप अपनी योग्यता के आधार पर इस पर चयनित हो सकते हैं। जो गणतंत्र दिवस परेड में बच्चे नहीं जा पाते हैं, प्रायः उनको नेशनल शिविर के लिए अवसर दिया जाता है। इसके अलावा युवा उत्सव भी होते हैं इन कैंप्स में। युवा उत्सव नेहरू युवा केंद्र के साथ मिलकर लगाया जाता है। वहां इस प्रकार की दिनचर्या नहीं होती, वहां सांस्कृतिक कार्यक्रमों की बहुतायत होती है। तो वहां युवा उत्सव में भी आपको अवसर मिलता है। एक एडवेंचर कैंप भी होते हैं NSS में, ये समय समय पे आते हैं, हिमालय क्षेत्र में लगाए जाते हैं। आप चाहें तो इनके बारे में 24 सितंबर को जो नेशनल NSS डे है उसके संदर्भ में जो वीडियो मैंने, ये वीडियो मैंने जो जारी किया है, इस वीडियो में मैंने ये सारे शिविरों की चर्चा भी की है। आप चाहें तो वहां जाके ये शिविर कैसे लगते हैं, कहाँ लगते हैं, वो सारी चर्चा देख सकते हैं। तो ये एडवेंचर कैंप में जाने का एक अवसर NSS के माध्यम से मिलता है। और इसके अलावा इंटरनेशनल कैंप भी होते हैं समय समय पे, उनमें भी यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम, जो कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम होता है यूथ के माध्यम से, उसमें सारे बच्चे होते हैं, NSS, एनसीसी, स्पोर्ट्स, अदर्स गतिविधियों वाले। तो वे सब मिलके किसी दूसरे देश में जाते हैं, वहाँ के बच्चे इधर आते हैं और वहाँ के कल्चर को ये सीखते हैं और यहाँ के कल्चर को वो, ऐसे एक सरकार का एक मानव संसाधन विकास मंत्रालय, युवा मामले, खेल विभाग, इनका एक संयुक्त इस तरह का आयोजन होता है। भारत सरकार इसके लिए पूरा खर्चा करती है। ये सारे शिविरों का जो भी खर्चा होता है, आने जाने, खाने पीने, रहने का, ये सारा का सारा खर्च जो है वो भारत सरकार द्वारा वहन किया जाता है, भारत सरकार उठाती है और स्टेट गवर्नमेंट उठाती है। तो इसके लिए अलग से बच्चों को किसी प्रकार का ना पैसा देना होता है, ना किसी प्रकार की कोई और अतिरिक्त आवश्यकता होती है। केवल आप अच्छा काम करें, एबीसी सर्टिफिकेट आपके पास हो तो आप इन सारे शिविरों का लाभ ले सकते हैं। मुझे विश्वास है कि इस वीडियो के माध्यम से आपकी बहुत सी जो जिज्ञासाएँ शिविरों को लेकर थी, वो जिज्ञासाएँ ज़रूर शांत हुई होंगी। आप NSS से जुड़े हैं, आप इस वीडियो को उन सभी मित्रों तक शेयर करें जिन बच्चों को NSS के बारे में अभी जानकारी नहीं है और वो NSS लेना चाहते हैं, NSS के माध्यम से आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को उन तक शेयर कर सकते हैं। वे भी NSS में पंजीयन कराकर इनका लाभ लें, अपने व्यक्तित्व के निर्माण में सहयोग प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वर्ष से जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसमें भी NSS एक विषय के रूप में हमारे साथ है। एक विषय के रूप में हम NSS को जेनेरिक सब्जेक्ट के रूप में, जो वैकल्पिक विषय है, इलेक्टिव विषय, उसके रूप में हम NSS को चुन सकते हैं। कुछ बच्चों ने NSS को चुना भी होगा, तो उसमें भी हमें ये लाभ मिलेगा। जो NSS की गतिविधि हम जो कर रहे हैं, ये सारे के सारे आपके विषय में भी, आपके जो पाठ्यक्रम है NSS का उसमें है, आपको वहाँ ये काम आएगा। साथ ही साथ जो पर्सनालिटी डेवलपमेंट वाला जो वोकेशनल कोर्स का एक पार्ट है, तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट में भी NSS काम आएगी। इसके अलावा जो छठवें नंबर पे आप प्रोजेक्ट वाला पार्ट लेते हैं, तो उसमें भी कम्युनिटी इंगेजमेंट करके एक कार्यक्रम है। चाहे तो बच्चा प्रोजेक्ट ले, चाहे तो इंटर्नशिप करे, चाहे तो कम्युनिटी इंगेजमेंट के कार्यक्रम करे। तो अगर NSS में बच्चा है और कम्युनिटी इंगेजमेंट का कार्यक्रम लेता है तो वहाँ भी ये लाभदायक है। तो NSS एक बार लेने के बाद आपको कई जगह लाभ इसका मिलने वाला है। आप इससे जुड़ें, बहुत अच्छा लगेगा। एक निवेदन मैं ये ज़रूर करूँगा कि यदि आपने अभी तक Itihas vimarsh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसमें बहुत सारे ऐसे वीडियो हैं पहले भी और आगे आने वाले समय में भी मैं दूँगा जो आपके बेहतर भविष्य के लिए लाभदायक होने वाले हैं। तो आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। जिन बच्चों ने पहले सब्सक्राइब किया है उनको आवश्यकता नहीं है। जो बच्चे पहली बार जुड़ रहे हैं वे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन पर जाएँ और ऑल के बटन को पुश करें, जिससे इस Itihas vimarsh में जितने भी नोटिफिकेशंस आते हैं वे सबसे पहले आपको मिलें और उसका लाभ आप उठा सकें।
अगर आपकी किसी प्रकार की कोई जिज्ञासा है तो आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी बात कह सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा उसके समाधान करने की। बहुत से बच्चे पहले वीडियो में भी इस तरह का कर चुके हैं। महाविद्यालय स्तर पर यदि आप मेरे क्षेत्र में रहते हैं तो मुझे कभी भी अपने महाविद्यालय में, अपने विद्यालय में कभी भी बुला सकते हैं, अपने शिविरों में भी मुझे बुला सकते हैं। मैं आपको NSS की जानकारी वहाँ दूँगा। बिल्कुल सहर्ष, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। आप बुला सकते हैं अपने कार्यक्रम अधिकारियों के माध्यम से। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक भी करें, शेयर करें। आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।